हेलो एब्रिवन आज हम जाने वाले हैं उत्रप्रदेश की राजधानी लखनाओ तो हमने सोचा क्यों ना आप लोगों को भी दिखाया जाए तो चलिए वीडियो को इस्टार्ट करते हैं भाईयों और उनकी प्यार प्यारी बहनों को मेरा इस नहीं भारा नमस्कार आप सभी का स्वागत है मेरी नई यात्रा में और आज हम मवजूद हैं उत्रप्रदेश की राजधानी लखनाओ में और आज हम आपको लखनाओ की कुछ ऐसी बाते बताने वाले हैं जिसे साथ ही आप जानते हूं अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं भाई किसी ने क्या खूब कहा है कि लखनाओ की गलियों का इतिहास बहुत ही पुराना है हमसे पूछो हमने इसे बहुत करीब से जाना है जितनी प्यारी भासा है उतना ही कड़क स्वभाव भी जी हाँ ये वही लखनाओ है जिसे सन 1920 में उत्तर प्रदेश की राजधानी बनाया गया था अंग्रेजों की हुकूमत ही नहीं लखनाओ ने मुगलों की बास साहथ भी कई दसकों तक देखी है इतिहास की कुछ और पन्ने पलटने पर पता चलता है कि लखनाओ प्राचीन कौसल राज का हिस्सा हुआ करता था जो कि भगवान सीरी राम की बिरासत थी जिसे उन्होंने अपने भाई लक्षमर को समर्पित कर दिया था जिसे लखनपुर के नाम से जाना जाने लगा बाद में इसका नाम बदल कर लखनव कर दिया गया आयोध्या से मात्र 80 मील की दूरी पर यह इस्थित है एक रिसर्च के मताबिक लखनव आज के समय में भारत का दूसरा सबसे ज़्यादा खुस रहने वाला सहर है लखनव का गयाने स्वर मिस्तरा पार्क साइन्स सिटी और मैरीन ड्राइब खास तोर पर युगाओं के बीच सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है आई होप आप सभी को ये मेरी छोटी सी जानकारी पसंद आई होगी